Hello everyone, welcome to Global Online. So आज इस video में हम एनटीए की तरफ से जारी किए गए एक Official Public Notice के बारे में बात करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, इस ऑफिशियल नोटिस में एनटीए ने यूजीसी नेट एग्जामिनेशन से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया है, जिसको सुनकर लगभग सभी स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा परेशान हो रहे हैं। एंड अगर आप लोगों ने अभी तक इस नोटिस के बारे में नहीं सुना है, आप लोगों ने ये नोटिस अगर अभी तक नहीं देखा है, तो इस video को आप सभी एंड तक देखते रहिएगा। यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस ही मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। एंड उसके बाद स्टूडेंट्स मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि एनटीए के इस डिसीजन से आप लोग खुश हो या फिर आपको लगता है कि एनटीए ने बहुत ही गलत ये स्टूडेंट्स के साथ किया है। तो ऑफिशियल नोटिस पर जाने से पहले आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि यूजीसी नेट एग्जाम में क्योंकि अब बहुत कम समय बाकी है, तो इस एग्जाम में हमें पेपर वन पे भी फोकस करना है, जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन पेपर होता है। इस पेपर में हम लोगों को हार्ड वर्क नहीं करना है, हमें स्मार्ट वर्क करना है। एंड आप लोगों को स्मार्ट वर्क के लिए Global Online की टीम ने एक new and fresh batch launch किया है, जिस बैच में हम आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी देते हैं। So students, daily live lectures की मदद से हम आपके पेपर वन का कंप्लीट सिलेबस कवर करने की गारंटी देते हैं। आपको पता होना चाहिए कि पेपर वन में इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस के ऑप्शंस हमारे पास होते हैं। तो जिस भी लैंग्वेज में आप पेपर वन देने वाले हो, आप डेली लाइव लेक्चर्स में हमारे वही सेशंस को ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही फुल सिलेबस नोट्स हम आपको देते हैं, सिक्सटी प्लस मॉक टेस्ट यहाँ पे आपको मिलेंगे, जिसमें कि पेपर वन की टेन यूनिट्स हमने कंप्लीट कवर की है। Two thousand plus MCQ PDF आपको मिलेंगे। इसमें से as it is questions exam में पूछे जाते हैं एंड इस पीडीएफ में हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी आपको मिलेगी। ऑल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम आपको देते हैं, जिसमें कि दो हज़ार बाईस के लगभग सभी शिफ्ट्स के क्वेश्चंस भी अवेलेबल हैं। इन क्वेश्चन से आप लोगों को एक आइडिया हो जाता है कि किस तरह से एंड किस डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो, ये इस कोर्स को ज्वाइन करने के बेनिफिट्स मैंने आपको बता दिए। एंड इसको ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर ये जो दो नंबर्स आपको नजर आ रहे हैं, किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एंड स्टूडेंट्स, जनरली इस कोर्स की फी है फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज, बट हम चाहते हैं कि इस बैच को हर एक स्टूडेंट ज्वाइन करे, इसके लिए हमने आपको हम आपके लिए फ्लैट ट्वेंटी परसेंट ऑफ लेकर आए हैं, यानी कि इस कोर्स के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज ही पे करने होंगे। एंड इस कोर्स का ये भी बेनिफिट है कि इसमें हम आपको अपने एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करते हैं, जिस व्हाट्सएप ग्रुप में आपको one on one doubt solving session भी हम प्रोवाइड कराते हैं। इस सेशन का ये बेनिफिट है कि अगर आपको यूजीसी नेट एग्जाम से रिलेटेड या फिर किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप हमारे एक्सपर्ट एजुकेटर से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो एंड अपनी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ले सकते हो। तो ये एंडलेस बेनिफिट्स इस कोर्स के हैं। आप लोग आज ही इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए, इसमें अभी लिमिटेड सीट्स बाकी हैं।
इसी के साथ स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एनटीए के फैसले के बारे में हम बात करने वाले थे, सो बढ़ते हैं ऑफिशियल नोटिस की ओर। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट का ही एक नोटिस है, जिसमें कि उन्होंने लिखा हुआ है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 29 दिसंबर यानी कि कल शाम से लेकर के 17 जनवरी 2023 शाम को 5 बजे तक ओपन रहेंगे। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पे सबसे पहली बात तो मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपको पता है कि कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो आप लोग फिल कर दीजिए, अगर नहीं पता तो आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं एक सेपरेट video बनाऊंगी जिसमें लाइव आप सभी के सामने मैं एक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करूंगी। ओके, then उसके बाद यहाँ पे बैड डिसीजन जो है ये सारी इंफॉर्मेशन ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, उसका लिंक आपको देख सकते हो। बात करते हैं एनटीए के बैड डिसीजन के बारे में। तो स्टूडेंट्स, आप सभी को पता है कि यूजीसी नेट का जो लास्ट एग्जाम हुआ था वो हुआ था अक्टूबर के मंथ में एंड उसका रिजल्ट आ गया था नवंबर मंथ में। ओके, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या हुआ कि एनटीए ने अभी तक तो कोई नोटिस पहले जारी नहीं किया। आप लोगों के साथ पहले भी मैं एक नोटिस शेयर कर चुकी हूँ जिसमें कि एनटीए ने अपने जून मंथ तक के, जून 2023 मंथ तक के जो भी एग्जामिनेशन के शेड्यूल हैं उसको उन्होंने वहां पे स्टूडेंट्स के साथ शेयर किया था एंड ये भी वादा किया था कि इस शेड्यूल में अब कोई भी बदलाव नहीं होंगे। तो सभी स्टूडेंट्स ने क्या किया, उन्होंने सोचा कि जून एंड में जाकर के एग्जाम होगा या फिर जुलाई फर्स्ट वीक में हम एग्जाम को एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट एनटीए ने इमीडिएटली ये नोटिस जारी कर दिया जिससे कि स्टूडेंट्स थोड़े से परेशान हो चुके हैं कि अब हमारे पास सिर्फ टू मंथ्स बाकी हैं एंड इन टू मंथ्स में हम कैसे एग्जाम की तैयारी करें। तो आप लोगों को क्या लगता है कि एनटीए ने ये डिसीजन सही लिया? इतनी जल्दी जो दो महीने के अंदर एग्जाम कंडक्ट वो करवाने वाले हैं, क्या ये एग्जाम लेना सही है या गलत है? आप लोगों को, आप लोगों के इसमें क्या व्यूज हैं वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। एंड स्टूडेंट्स, एक बात मैं आप लोगों के साथ और भी कहना चाहती हूँ, इसको ध्यान से सुनिएगा कि एग्जाम अगर आप लोगों का फरवरी मंथ में हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है इक्कीस फरवरी से लेके दस मार्च के बीच में आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। सो अगर आप लोगों का एग्जाम इस बीच हो जाता है तो आप सभी को बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप लोग इस समय में मेहनत करके एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। उसके लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके साथ है एंड आपको करना क्या है, ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को बिल्कुल फ्री डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्ले स्टोर पर जाकर भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। Then आपको जाना है स्टोर सेक्शन पर, यहाँ पे आप देखोगे कोर्सेज हैं, UGC NET paper one and paper two के सभी कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं। आप इन कोर्सेज को देख सकते हो या फिर डायरेक्टली सर्च बार में जाके किसी भी कोर्स का नाम यहाँ पे सर्च कर सकते हो, जैसे कि ugc NET 2023 paper one.
सो, आपके सामने कोर्स का ओवरव्यू आ जाएगा, कोर्स कितने मंथ्स तक वैलिड है वो आ जाएगा एंड देन आपको जाना है कंटेंट सेक्शन पर, जहाँ पे हर एक कोर्स के यूनिट वाइज फोल्डर्स आपके सामने होंगे। जैसे कि अगर यहाँ पे हम पेपर वन की बात करते हैं तो पेपर वन के सारे फोल्डर्स आपके सामने हैं एंड आप देख सकते हो सभी फोल्डर्स में फ्री वीडियो डेटा भी अवेलेबल है। ये वीडियो लेक्चर्स बिल्कुल फ्री हैं, आप लोग इनका बेनिफिट जरूर उठा सकते हो। स्मार्ट ट्रिक्स की मदद से हर एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत ही ईजी लैंग्वेज में आप सभी के साथ हमने शेयर किया है एंड I know आप लोगों को ये कोर्सेज बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो स्टूडेंट्स आज ही आप इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए एंड डेफिनेटली आप अपना एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट में भी क्वालिफाई कर सकते हो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.